बच्चो आज हम आपको परिमी संख्या को दसंब्र संख्या के रूप में विक्त करना बताते हैं जब स्कूल पहला प्रश्न हम आपको समझा रहे हैं पाउंच बटे आठ हम इसको पाँच को आठ से में भाग देना है दूसरा है 7 बटे 11, 7 को 11 से भाग देना है, ठीक है, 8 से 5 को भाग देना है, चुकि 5 आट से छोटा है, तो 8 का पहाड़ा 5 में नहीं जाएगा, तो आप क्या करेंगे, 0 दशम्राव लगाके, 1 0 यहाँ जाएगे, दशम्राव लगाने से पहले, आपको हमेशे बाद ध्यान दिया जाए अब यहां 50 हो गया और यहां 8 हो गया अब इसके लिए पहाड़ा पढ़िए यह हो जाएगा 6 ठीक है 86 48 कितना बचा बच्चों दो फिर चुकि दो बचा दशमलों पहले आ चुका है तो आप एक शुन्य अपने आप लगा सकते हैं 8 से 20 में भाग चलाएंगे तो क्या हैगा 8 दूनी 16 इतना बचा 4 फिर 0 लगा लिजे 8 पंचे 40 इसका मतलब क्या है यहां पर क्या बचा आपका शुन्य भाग पूरा खतम हो गया पतलब 5 बटे 8 परिमे संख्या को आपने दसमलों संख्या में परिवर्टित करा और यह आज़े कि 0.625 ठीक है अब साथ बटे 11 को आप देखिए यह 11 से साथ में पाढ़ा नहीं जाएगा वोई 0 दसमलों 0 लगा लेंगे 11 चिक 66 और आपका यहां बचेगा 4 फिर 0 लगा ले आपका यहां तो कटने के बाद शूने आया लेकिन यहां दो बार बाग देने के बाद आपका शाथ बना रहे जाएंगे जाता है शेश बचता ही चला जाता है और आगे तक होता ही रहेगा तो आप इस साथ बटे ग्यारा को क्या लिख सकते हैं 0.63 ठीक है फिर 63 और आते ही रहेगा ठीक है आपने यह देख लिया कि जब हम किसी परिमेश अंख्या को दसों में बदलना चाहते हैं तो कुछ संख्या है तो ऐसी है कि जिसमें पूरा-पूरा भाग चला जाता है और अंत में शुन्य बचता है कुछ भाग ऐसे हैं कि जिसमें शेश बचता है और उसी की पुन्हें पुन्रावरति हो जाती है अब इनी को हमें आपको बटाना है कि यह एक अंत होने वाली दसम्लों संख्या होत जैसे 3 बटे 4, 7 बटे 5 और 3 बटे 20 इसको हम आपको अलग-अलग भाग दे के रिखाते हैं 4 से मैं 3 को भाग दिया, 10 लगा के, 0 लगा लिया, 28, 2, फिर 0 लगा लिजे, 4 पंचे 20 ये भाग आपका पूरा-पूरा चला गया, 3 बटे 4 को आप क्या लिख सकते हैं, 0.75 ठीक है, 5 से 7 को भाग दिजिए, 5 एकम 5, 2, पॉइंट लगाया, 2 में पहाडा नहीं जाएगा, 0 हो जाएगा, 5 के 20 कितना आ जाएगा, 7 बटे 5 को आप क्या लिख सकते हैं, 1.4, अब अगला प्रस्म देखिए, 20 से 3 को भाग देना है, ठीक है, नहीं जाएगा, 0 पॉइंट 0 लगा लेंगे, 20 से कम 20, 10 बचा, 0 लगा लेंगे, 20 पंजे 100, आपने देखा, यह तीनों के तीनों भाग पूरे हो गए, और यहाँ भी शुन्य बचा, यहाँ भी शुन्य बचा, और यहाँ भी शुन्य बचा, ठीक है, इसका मतलब है कि 3 बटे 4, 7 बटे 5, और 3 बटे 20 ये आपकी शांत दसंबलव संख्या है इनका भाग पूरा पूरा चला जाता है और अंत में आपका क्या बचता है शुनिय इसको उन क्या बोलेंगे शांत दसंबलव शुनिय इसमें बच्चो अगर आप ध्यान से देखें ध्यान से देखें तो आप जिससे आपने भाग दिया है वो क्या है 4, 5 और 20 ठीक है वो संख्या शांत दसमलों में व्यक्त होने वाली परी में संख्या होती है जिनमें आप उनके हर को देख लीजिए हरों को आपने इसमें देखा 4, 5 और 20 या तो ये केवल हर जो इसके है वो अभाज्य गुननफल है किसके या तो 2 के है या 5 के है या फिर इन दोनों के है देखो 4 को आप क्या लिख सकते हो? 4 को क्या लिख सकते हो? 2 गुना 2 5 को आप क्या लिख सकते हो? वो केवल 5 गुना 1, 5 का भाज्य गुननफल और 20 को आप क्या लिख सकते हो? 2 गुना 2 गुना 5 क्या क्या कर सकते हैं? किसी भी परी में संत्या में है आप सब्सके पहले उसका हर देखिए अगर वो उस हर में उसका हर अभाज्य गुननफल किस के रूप का हो या तो केवल दो के रूप का हो या पांच के रूप का हो या उन दोनों के ही भाज्य गुननफल हो तो आप कह सकते हैं कि वहद परिमे संख्या शांत दसंबलो संख्या है इसी तरह हम आपको बताते हैं अब हम आपको बताते हैं अशांत आवरती दसंबलव संख्या ठीक है देखिए जैसे एक बटे तीन और दो बटे ग्यारा एक बटे तीन को देखिए तीन से आपने एक को भाग दिया नहीं जाएगा 0.03 9 एक बचा फिर 0 फिर 3 फिर 9 फिर 1 बचा इस तरह करते करते आपका एक बटे तीन को आप क्या लिख सकते हैं 0 दसंबलो यह डेश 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 ठीक है 3 तीन तीन ऐसी 11 से 2 को आप भाग देंगे पॉइंट लगा की 0 11 एकम 11 9 बचेगा 11 8 18 फिर 2 बचा जिसको आपने भाग दिया था ठीक है फिर आपने फिर यहां 0 लगाया फिर 11 एकम 11 फिर 9 बचा फिर 11 एकम 11 यह देखिए 2 बटे 11 को आप क्या लिख सकते हैं 0.181818 and so on कहने का मतलब है इसमें आपका हर शेश वही बचेगा जिसमें आपने भाग दिया था और उसे की पुन्रावरती होनी शुरू हो जाती है ऐसी परिमें संख्या जिनको दसमलों में बदलने पर दसमलों भाग में एक अत्वा एक से अधिक अंकों के समूँ बार बार आते हैं और भाग की प्रक्रिया यह कभी समाप्त नहीं होती असांत आवरती दशमलों संख्याएं कहलाती है क्या अशांत आवरती दशमलों संख्याएं ठीक है आज आप इतने ही पड़ेगा कुछ प्रश कीजिएगा इसके अगली वीडियो में बताएंगे